नमो नारायण मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि U नाम वाले जातक एवं H नाम वाले जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन कैसा रहेगा। दोस्तों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले Astro 4 U को आप सब्सक्राइब कर दे, साथ में वीडियो लाइक कर दे एवं वीडियो के नीचे अपना नाम कमेंट कर दे एवं वीडियो सुने, क्योंकि यह वीडियो U नाम वाले जातक एवं H नाम वाले जातक के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी एवं महत्वपूर्ण है। मित्रों, U नाम वाले जातक एवं H नाम वाले जातक यदि किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं तो इन दोनों के बीच में अनुकूलता ज़्यादा नहीं होती है, क्योंकि इन दोनों का व्यक्तित्व, इन दोनों का स्वभाव एक दूसरे से अलग, एक दूसरे से भिन्न होता है। दोस्तों, इस नाम के दोनों जातक अपने अपने जीवन में अपने अपने विचारों को बहुत ज़्यादा महत्व, बहुत ज़्यादा सम्मान देते हैं एवं इस कारण से इन दोनों के बीच में अनुकूलता की कमी बहुत ज़्यादा होती है। मित्रों, यदि U नाम वालों की बात करें तो U नाम वाले जातक स्वतंत्र प्रवृत्ति के होते हैं एवं हमेशा अपने जीवन में आज़ाद होना, स्वतंत्र होना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। लेकिन मित्रों, यदि H नाम वालों की बात करें तो H नाम वाले जातक बहुत ज़्यादा शांत, बहुत ज़्यादा गंभीर होते हैं एवं हमेशा अपने जीवन में अपने जीवन साथी का सपोर्ट, अपने जीवन साथी का समर्थन बहुत ज़्यादा करते हैं। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि H नाम वाले कुछ जातक बहुत ज़्यादा जिद्दी, बहुत ज़्यादा अहंकारी होते हैं एवं हमेशा अपने जीवन में अपने जिद को, अपने हठ को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं एवं H नाम वालों के इस स्वभाव के कारण इन दोनों के बीच में आपसी तनाव, आपसी मनमुटाव बहुत ज़्यादा होता है।
मित्रों, U नाम वाले जातक एवं H नाम वाले जातक, इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि आपके दाम्पत्य जीवन या आपके प्रेम जीवन की बात करें तो आप दोनों के बीच में बनने वाला बंधन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले Astro 4 U को आप सब्सक्राइब कर दे, साथ में वीडियो लाइक कर दे एवं वीडियो के नीचे जय शनिदेव कमेंट कर दे एवं वीडियो हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।